मैं पूजा आप सभी का स्वागत करती हूं तो कैसे आप सभी लोग सब एकदम बढ़िया होंगे तो आज है आज हम एक नया कोर्स चाइट करने जा रहे हैं और यह जो कोर्स है तो इसके बारे में आपको पता होगा हमने जो है यह जो कोर्स है तो यह NTA UGC net के बारे में हम द इसके अंतरगत जो सलैवस होता है इसका UGC net का तो इसके बारे में हमने एक दिन बात करी थी जो सेकेंड पेपर होता है सेकेंड पेपर में आपके काफी सारे सब्जेक्ट आ जाते हैं जैसे जो भी आपका पोस्टेक ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट होता है तो उस इन शुकर है यहाँ हम आज हिंदी के बारे में बात करेंगे जो आपका नेट म में में इसके बारे में हमने देखा था तो तो आज जो है जो पहली एकाई है उसके बारे में हम बात करेंगे हमने टोटल देखा था कि हिंदी में जो है हिंदी के सलेवस में दस एकाई है दस एकाई है और इन एकाईों में से भी हमने देखा था कि कहां से हमें क्या-क्या चीजे पढ़नी है क्या चीजे एकजाम में आत ही कैसे हुआ है और क्या चीजां ही के बारे में चले सूरू करते हैं आज की जो हमारी क्लास है वो हिंदी की है ganz प्रस्ट भूमी में हम देखेंगे कि इसका विकास कम हुआ है और कितनी भासाइं रही है इन सब चीजों के बारे में हम देखेंगे जो इसके बारे में आपको पता होगा पहले हम क्लास लेंगे और उसके बाद जब यह पूरा चैप्टर खतम हो जाएगा फिर उसके बाद हम इसके question को देखेंगे तो अभी जो है यह हम class लेंगे और जब यह पूरा chapter खतम हो जाएगा उसके बाद जो है हम एक दिन question का रख लेंगे ठीक है तो चड़े शुरू करते हैं हिन्दी की आतिहासिक प्रेश्ट भूम करें तो सबसे पहले हम देखते हैं भासा के बारे में असकर हम समाने पर्चा के बारे में देखते हैं कि कितनी भासा जब अलग अलग जो हैं कई बिद्वान अलग-अलग मानते हैं मतलब एक जैसा नहीं मानते हैं तो जो विस्व में महां आए हैं तो इनको लेकर करके बिद्वानों में अलग-अलग मानते हैं पार छोत हैं Tau 2296, strengthen दिए जाती है वैसे तो अगर भासा की बारे वी पूछा जाए कि कितनी संख्या है तो इसको जो है बिद्वानों में मतलब भेध है अलग-अलग बिद्वान अलग-अलग तरीके से भासा को मानते हैं लेकिन अगर हम इसको समानी रूप से देखते हैं तो लगभग 2796 से और 3000 के बी तो दो तरीके से हम देखते हैं जिस्त में भासाओं की संख्या के अगर हम बात करें भासा परिवारों की संख्या कितनी होती है तो इसको भी लेकर के बिद्वानों में जो है पत्भेध है कई तरीके से कई बिद्वान मानते हैं यहां पर हम कुछ बिद्वानों के बारे मे थोड़ा सा देख लें कि यहां पर कुछ बिद्वान है भोलानात्य तेवारी के बारे में अगर हम देख लें भोलानात्य तेवारी और विल्यम वान हम बोल्ट के बारे में अगर हम देख लें कि यह जो भासा परिवार हैं यह कितना मानते हैं तो यहां पर भोलानात्य तेव ईए देखा कि जो भास आयव होती है तो भासाओं को भी बैद्वाणों में मतभवेद हैं अलग-अलग तरीके से बिद्वान मानते हैं और जो भासा परिवार हैं तो उनको भी लेकर की मतभवेद रहा है निर्विवादेत रूप से अगर हम देखते हैं वी बाइसा च्यतरों की अंतरगर्थ 18 भासा सापरिवारों को महत्रोदेटे अठारा भासाे ह होम यह जो 18 भारों से भासा परिवार गए हैं कुछ विद्वानों के अनूसार लिए बोड चार भाक सब्धार Mr aagOkay tojam दीनके अंतर्गत अग्ल 18 भासा परिवर मांगे policy अगर मीन को सब्सक्राइब haasaya देखी बहुए भारत और यूरूप भासा है और परिवार की भासा हो गई और परिवार की भासा हो गई और फोर्थ जो है यह परिवार की भासा हो गई इनके बारे में हम देखेंगे आगे और चीनी परिवार हो गया और सेवंथ जो है जापानी परिवार हो गया और 8 जो है अतियुत्री हाइपर परिवार की भासा हो गई और 9 जो है बास्क परिवार की भासा हो गई और 10 जो है सामी हामी परिवार की भासा यह जो है यह यूरेसिया भोगॉलिक छेतर की भासाएं हो गई अब हम देखेंगे अफ्रीका भूखंडी की भासा अफॉरीका भुखंड के अंतर और कौन-कौन सी भासा परिवार आते हैं कौन-कौन से भासा परिवार आते हैं तो पहला जो है सोदामी भासा और सेकेंड है बंतू परिवार और थाड़ जो है होंते तोंते बुस्मैनी परिवार यह जो है ये अफ्रीका भुखंड के अंतरगर आते हैं और तर्ड़ प्रसांत महासागरी भुखंड के परिवार की भासा और फोर्थ जो है दच्छडपूर एसी परिवार की भासा और फोर्थ जो है अमेरिकी भुखंड के अंतरगत जो भासा परिवार आते हैं तो अमेरिकी परिवार आता है तो यह हमने जो है चार भगौलिक छेतर देखें कुछ बिद्वानों के अनुसार हमन बात करी है अब हम इनको जो है आगे एक एक करके देख लेंगे हम सबसे पहले देखते हैं भारोपी अगर भारोपी परिवार के अगर हम बात करते हैं तो भारोपी परिवार के अन्य नाम है इंडो जर्मनिक भारत हित्ती परिवार आरे परिवार यह जो है यह नाम आपको य दे सकता है और पूछ सकता है कि क्या है यह जो नाम है इंडो जर्मनेक भारत परिवार आरे परिवार यह आपको याद रखना है भारोपी परिवार के आगे हम बात करें ध्वानी के आधार पर भारोपी परिवार की अगर भासाओं की बात करें तो ध्वानी के आधार पर कु स तो एस पर इसके अंतरगत भारत इराणी आरइभ भासा इस परक्राइब तो यसे भी तीन भागों में डिवाइट गया है इराणी दरद और भारती इस इसमें फार्सी, पहलवी, इरानी, पस्तो, अवेस्ता, बालोची, पामीरी, यह भासाएं आती हैं, पाल्टो, स्लामिक, महारूशी, यूक्राइनी, चेक, स्लोवाग, बुल्गारी, पोली, और सर्वो, क्रोती, स्लोवेनी, यह जो हैं, इसके अंदर गताती हैं, यह चीजें आपको इसके बारे में रखना है, आगे हम बात करें, भारती आरभासाएं और हिंदी आरभासा, यह जो चीजें हैं, यह आपको जरूर याद रखना है, एक्जाम में आ सकता है, और पूछा भी जाता है, तो भारती आरभासाएं और हिंदी भासा की अगर हम बात करें, तो हցम तीन चर्णों में देखते हैं पहले चर्ण में देखेंगे और इसकी भासको को देखेंगे और इसका काल क्रम है कब से कब तक समय दो पहले भारती भासका है वह आजातीय प्रचीन गू ett यह वह 500 इसका चाहीं दो चरी प्राइन को में गया है दो और इनको हम प्राइन करन घ्रदन भाषाम के बारें में देखेंगे और काली नर्टि वह था वविद दिन जो काली आती है एलए जो के भात प्राक्रत अविद्हों से प्राक्राइन नहीं ед vista जिसनी भी भासाय हैं इनको भी हम एक एक करके आगे देखी और थार्ड जो है आधुनिकार भासाय इसके अंतरकत भी भासाय है को भी हम आगे वह लौकिक संस्क्रत और और सखेंड जो है मद्धकाली नारभासाइं मद्धकाली नारभासाओं का जो टाइम पिरेड है वह पांसो इसापूर्च से भी माना गया है और इसके अंतरगत चार भासा आती है चार भासाओं में से हो गया जैसे आपका पाली आप भ्रांस हो और ऑफट तो इसके बारे में भी हम आगे करके इनको हम देखेंगे आध्वनिक आरभासाओं के अंतरगत आजाता है आपका हिंद, पंगला, उडिया, मराथी, गुश्राती, पंजाबी, सिन अधी ये जो हैं आध्वनिक आरभासाओं के अंतरगत आ जाए जाता है— और इसका जो टाइ हम देखते हैं प्रचीन आसा हएं हमने देखा कि दो होती बैदक भासा और लॉकिक तो यहां पर अगर प्रचीन आर भासा की बात करें तो भारत में प्रचीनतम रूप संस्क्रित है और एक विष्षता लॉकिक भासा के आधार पर इसे दो भागों में विवाजित किया गया है वैदिक संस्क्रत और है कि बाद करें तो इसे हम प्रचीन संस्क्रत भासा कहते हैं वैदिक संस्क्रत को यह जो चीजी हैं आपको बिल्कुल ध्यान रखना है आ सकता है जाम में और पूछा जाता है तो बैदिक भासा जो है इसे प्रचीन संस्क्रत भासा भी कहते हैं इस भासा में बेद विदांग ब्रामः आरण लिया को अपनी सब्द लेखे जाते हैं यह यहां पर बहुत महात्व हो जाता है एक्जाम में पूछ सकता है कि बैदिक भासा जो है तो वह कौन सी भासा मानी जाती है तो यह प्रचीन संस्क्रप भासा मानी जाती है और सबसे यहां पर महत्वूंध हो जाता है कि इस भासा में बेद बेदांग ब्राम्वर्ण और आरन्ड्या औपनिशद यह जो है दिखे जाते हैं ठीक है पैतिक भासा में कुल-52 है 52 ध्वनिया जो है तो यह जो तेरा ध्वनिया है वो स्वर है और 41 जो ड्वनिया है जो बेचेंगे इनको भी हम आगे एक हे करके देखेंगे हैं कि यह तेरा जो स्वर और 41 य्योरिये गये हैं कौन-کौन से बेचेंगे इनको भी हम आगे करके देखींगे तो बैदिक भासा में कुल बावन धुनिया है और इस प्रचीन भासा में तीन लिंग तीन वचन और आठ कारक का उल्लेक भी जा गया है तो यह जो है हमने बात करी बैदिक भासा के बारे में सबसे जो महतुपूर बात है आपको यह यहां पर याद रखना है बेद बिदांग अरण्यक और ब्रह्माण ओपनिशत्र यह चीज यहां पर इसके अंदर बहुत महतुपूर्ण आगे हम बात करें लौकिक भासा की तो अगर हम लौकिक भासा की बात करते हैं तो भासा में बैदिक संस्कृत के बाद की आवस्ता लौकिक संस्कृत भासा कहलाती है और इस भासा को संस्कृत या क्लासिक भासा भी कहते हैं संस्कृत या क्लासिक संस्कृत भी कहते हैं लौ इस भासा में जो है रामायर महाभारत अर्थ सास्त नाठ सास्त्र और अभिज्ञान सकुंतलम कादंबरी आधिप्रसिद्ध रतनाई लिखी गई है यहां पर जो है यह चीज बहुत मात्पूर जाती है एक्जाम में आ सकता है सकरणी हम बात करें अगर धव्भनियों कि बात करें तो बैदिक संस्क्रत की चार ध्वनियों के ल्ब्थ होने से लुकिक संस्क्रत में 48 धवनिया सेश्रही में तो यह हमने लुख नजा के के बारे में हमने देखा था सबसे पएक करें सबसे पहले पाली के बारे में कर से भाले में सबसे पहले हम देखेंगे आगे हम एक Ettन कर के यह जो चारों भासा है मद्ध कालीन भारती आरभांसाओं की इनको हम देखें तो सबसे पहले अगर हम पाली की बात करें तो पाली जो है यह पाली मद्ध कालीन आरभांसा की प्रथम आवस्था है पाली सब्दी की उत्पत्ति के संदर्व में भी बिद्वानों में मतभेद हैं अलग अलग तरीके स से कई विद्वान मानते हैं पाली को जो है पल्ली से भाली सब्द की बीःत्पत्ती हुई है यहीं पर कि यहां पर आपको याद रखनी Assim कि कुछ बिद्वान ऐसा भी मानते हैं कि पाथलि पुत्र से भी मानी जाती है इस अंदर्वें पाहली का पाठ और उपांदृत सब्दे मानते हैं इनको जो है हम आगे देखेंगे कि पाली की उत्पति जो है कैसे कौन-कौन से बिद्वान किस तरीके से इसको मानते है पाली सब्द का एक संबंध पंक्ति से भी माना जाता है और बुद्ध वचनों में जो पंक्तियां प्रयुक्त क के दरगर यह चीज भी आपको याद अखन है। आगे हम देखेंगे कि जैसे हमने देखा कि पाली जुब्हासा है तो इसको कई बिद्वान अलग अलग तरीक षव मानते हैं तो sol जैसे हम देखें कि पालीगा कि जुब युद्धवानों में से जैसे हम बिदू सेखर भटाचार यसरी मिंद्ध्धार को Mia मदू सेवें बटपत्थव है वह पंकित पंकिट से पंटि और पंच से वपत्य स्वा के पाली पैस्त वाले सर क्या कहते हैं कि पाली की जो उत्पत्ति है वो पाडली से पाडली बना और पाडली से पाडली से जो है वो पाली की उत्ति भीच्छो जगदिस कास्यप कहते हैं कि पाली की जो उत्ति है वो परियाय से पहले पालियाय बना पालियाय से पालियाय और पालियाय स से फिर पाली की जोद्पत्ति भंडार कर वाकर नागल कहते हैं कि पाली की जोद्पत्ति है वो प्राक्रत से पाकट बनी पाड से पाउल बनी और पाउल से पाली बनी विच्छों से धार्द कहते हैं कि पाली भासा की जोद्पत्ति है तो पाठ से पांट बनी पांट से भी कहते हैं कि बने ऊधान नारंवारी कहते हैं श्त्रस अधिक है यह कि भी बारे में काई वह हैं वह अला गलंग तरीखे से मानते हैं और हम बात करें बहुत धर्मिश संहूंध हैं यह तीनों जो महतुपूर्ण हैं वह भी पाली में लिखी गए हैं कौन-कौन से सूत्य पिटक बिनाय पिटक और अभी धम्य पिटक जो है तो सूत्य पिटक बोदे की अपदेशों का संग्र है इसके अंतरगत जो है पांच निकाय आते हैं यह आप लोगों ने पढ़ा होगा तो इसको हम यह पर देख लेते हैं पाली भासा की अंतर गर्ट तो इसके अंतरगत जो है सूति पिटक को मैं उत्र को जाता है और कर निकाये हो जाता है और निकाय को यह जो है सूति पितक के अंदर अंधर गाट जाय आती हैं और इसके अंदर जुआ कुछ निकायआती है तो यहां पर जो है बिनाrices कमें हो गए आपका महावगय जो है अधर पाचित्ति और फोर्थ पराजी और फिप्त परिवार यह बिना पिटक के अंतरगत आजाता है और अभिधम में पिटक की बात करें तो अभिधम में पिटक में धर्मों का विश्द्ध और दार्षनिक विश्लेशन यह जो हमने देखा तो बहुत धर्म से संबंद्यत जो ती कि आगे हम बात करें पाली की विसेश्थ और अगर देखें तो द्ध्वनी सारचना संबन्ती कुछ विसेश्थाएं होती हैं पाली में पाली में 41 चैनले शोड़ें इसमें 41 ध्वनिया है जिनमें से 8 ध्वनिया जो है वो स्वर है और 33 ध्वनिया बिंजन मोगलान के अमसार पाली में ध्वनियों की संख्या जो है 43 है जिनमें से 10 जो ध्वनिया है वो स्वर है और 33 ध्वनिया बिंजन यह कौन कहते हैं यह कच्चायन और मोगलान कहते हैं यह दोनों चीज़े आपको यह ध़्यान रखना हैं कच्चायन की अनुसार कहते हैं कच्चायन की मुद्रभ 41 ordered है明गा जिन में से 8 ध्वनिया स्वर हो जाती है गिए और 33 ध्वनिया पॉपि थिंचन मोगलान की कि आगे हम बात करें अगला है पाली की यह ब्याक्रण की साम है देखते है कि इसकी सराचना कैसी है कि जैसे हो जाता है पाली में संगत के न पुन्षक लिंग का लोग दोप होने लगता है और वहीं पाली में संज्वक्तra के दूय वचन का भी फ्रयोग का भी लोग होने लगता है औहिंपर अधिक तर बैंजनांत प्रतिपादत स्वारांत होने लगते हैं इस प्रकृदिया में अंति महलांत बैंजन हटने लगते उसमें स्वारत जोड़ा जाने लगता है यह चीजी है कि अरे यह शरशना नीकड़ी दोर करने में ही किरीयं को इस तरीखे से जैसे हम देखे यह था इसे जो है इनका प्रेयों होने लगता है तो जब हम इनको हिंदी ब्याकराण चपड़ेंगे तो हम इनको एक एक करके देखेंगे जितने चीजें हैं लेकिन अभी जो है अभी हमने जाम के पॉइंट आप यू से क्या क्या चीजे पूछी जाती है तो इसके बारे में हम है जो चीजे महातुर्य तो यह हमने बात करी कि पाली की प्याकरणिक सरचना क्या होती है और पाली की ध्वनी सरचना क्या होती है यह हमने इसके बारे में बात करी अब हम देख लेते हैं कि सब्द को सी प्रवत्तियों के अगर हम बात करें तो पाली की सब्द संपदा का मोल अधार स्वभाविक रूप से ततभो शब्द है यह जो चीज है याद रखना है इस्थानी वर देशा सब्दों का विकास देजी से हुआ है इसमें आगे हम बात करें प्राक्रत बारे में अब हम अगर हम देखें तो प्राक्रत जो है मधिकाली नारभास हो जाती है इसके बारे में मोटी तोर पर प्राक्रत का समय अगर हम देखें तो इसका जो समय है इक से 500 इसपी तक माना जाता है प्राक्रत के विकास के आवस्थां को किशोरी दास बाचपेई आदी बैकर्णों के तीन चरणों में वाटा है और जो तीन चरण है जैसे हो गया प्रथम प्राकृत प्रथम प्राकृत के अंगत अंतरगत जो है प्राकृत प्रचीन प्रत्लिजन भासा मानी गई है नामी सादू ने प्राकृत के संबने में लिखा है कि प्राकृत जो है वो प्राकृत प्राकृत अर्थात पहले से बनी हुई भासा ये कौन क यामी शादू कहते हैं इनके बारे में याद रखना है ये बहुत मात्पूर्ण पर हो जाता है प्रत्म प्राकृत के अंदर गई तो इसको कुछ बिद्वान ऐसा भी मानते हैं कि संस्क्रत भांशा के सरली करण के कारण प्राकृत भांशा बनी है है किसी येद्वान कहते हैं कि प्रáchति के प्राकर प्राकरति संस्कृत आगर्थ वाप्राकरत महरा संस्कृत है और संस्कृत में आल सकता है कि यह कुछ विद्वानों के नाम कहते और पूँच सकता है कि किसने क्या कहा है इसके बारे में आगे हम बात करें लौतocyष और नाम उषभाक नाम नाव वहांसा के लिए रुड हो गया है जो इस प्शल वी सन की शुरूवात से पांच वी सताधिता कि प्रमुक to सा आहेतिक भांस खरच लेता है के चैनल थे निसमा हम यहां पर हम आझे बारें के बार वे विए तो इसका रही और तरीकli के से प्राख्रत की प्रत्म फ़स्था प्रकुरत फ्रोट की दुथी अवस्था प्रखट्य है और प्रकुरत की तृती आवस्था प्रहत है मैं प्राकूरत की बिस्षधा यहां कि यह देखा अगर अगर हम बात करें प्राकूरत की बिस्षधा की बात करें क। जो बात ही पाली से अलग है वो फ्रकार है उप्राकार कि क savings पैला ले प्राकृत के भेद्व हैं कि यहाँ पर विद्वान हैं जो अलगत तरीके से इसको मानते हैं जैसे हमें पाली पसटों है तो कई विद्वानों ने अलगत проект से कऊतपति के बारे में बात करी है कि यहाँ पर भरत मुनि बाइब एक द शरत महारास्ति यह प्राकृत के भेड हैं और गौड़ मिभासा अ क्रफृ आभि रीच अबीरी चंडाली सच्री रावडी यह यह यहां परमात्व की है तो हम आगे देखते हैं अब हम बात करते हैं अब अगर बात करते हैं तो आप भ्रांस मध कालीन और आधुनिक आरभासाओं की बीच आँ यह यहादखन है अब भ्रांस हमार्स जुए मत कालीन और और आधुनिक आरभासाओं की बीच यहाँ के और भांसा के अरथ में इसका जो नामों से इसको जाना जाता है तो यह यहां पर बहुत careful है चांड़ान 차 is यहां पर कुछ बिद्वान है चैसे हम देखें कि नाम पहले-पहल बल्वी के राजा दारसेंद वती किलालेख में इसमें से उसने अपने पिता प्रयोग है तो इन्हों ने कहा है कि अभीरों की भासा है ये अभीरों की भासा है या फिर इन्हों अभीर भी अभीर है भरत मुणी कहते हैं और भाध और हेम चंद्र आप भ्राण्स को कहते हैं कि अभर राम खथे और तो किते का संवन अभीरों तथा गुर्जेरों से तो यह जीज बहुत घ्लिटी आगे हम बात करें डॉकॉर्ट हर्देव ने साथी शदी से 11 शदी तक के शमय को अप्ध। जीजयां पर महत्ता पूर्प में काल कर और किस को हर्देव बाहरी ने कहा है और कब कहा है साथ 14 शदी सब्सक्राइब कर दोक्टर सुनीत कुमार चटर जी क्या कहते हैं कि अब भारती आरभासा के विकास की एक इसकी है और इसके अंसार जो है दिरेंद्र वर्मा कहते हैं कि प्रत्य प्रक्रत की एक हरा रही जात है और इस ध्रह्ष्टी से विए आप भ्रहंसों को पांच प्रकारशStCómo पांच प्रकार से लेखते हैं पछ प्रकारते हैं पहली जो है सोर चैनी यह ब्रहंस और सेकन्ड जो है पैसाची प्राकृत और फॉर्थ जो है अर्दमागधी प्राकृत और फिफ्थ जो है इन्हों ने जो है यह पांच इस्थी कार्थे हैं अब बात करें अवहट के यह जो है मद्कालीन और भासा जो है अधिकाली नार भांसाओं के अंतरकत हमने दिखा था चार काली प्राक्रत और आपव्रांस और अउहट तो हम बात करें आउहट जो है आउहट भांसा का समय अगर हम बात करें इसके टाइम पिरियद की तो 920 पिरियोड यह माना गया है सहित में चब्वी शदी तक इसका प्रयोग होता रहा है अब भ्रांस और पुरान हींदे की बीचाड़ी मानी जाती है ऐसा सुनीत कुमार चटर जी कहते हैं अब सब्द का सब्थम प्रयोग जो है तो वह रतना कर ज्वेटिसी ठाकों ने कहा है संदेश संसक अद अभी मार ने प्राकरत पेंगलं के टीका करों उसे ध्र की बात करी है आगे जो है हम आगे जो टॉपिक के बारे मां बात करेंगे जो हमने देखा था कौन को से टॉपिक हम को पढ़ना है कौन को से टॉपिक हमको पढ़ना है कहां कहां से क्या-क्या चीज़े हमको पढ़ने हैं इसके बारे में हमने बात करी थी तो आज का जो सिसन है वह हम यहीं तक रखते हैं आगे मिलते हैं अपके लेक्चर में तो सभी को बाबाई थैंक